जय हिंद my dear students, कैसे हैं आप लोग? आशा है आप लोग एकदम बेहतर हैं, मस्त हैं। तो स्टूडेंट्स, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि अब आप लोग का डेट शीट आ चुका है, तो फिर डेट शीट के हिसाब से तैयारी कीजिए, जम के तैयारी कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा स्कोर लेके आइए। और मैं आपको ये रेगुलर प्रैक्टिकल का वीडियो दे रहा हूँ, लैब का वीडियो दे रहा हूँ, ताकि आप लोग इससे बेनिफिटेड हो सके। रीज़न ये है कि अगर आप लोग कुछ याद करके जाते हैं, रट्टा मार के जाते हैं, स्टेप्स रट्टा मारने की चीज़ नहीं है, और वो रट्टा मारने के चक्कर में हो सकता है कि आपको छूट जाए, ठीक है। और ये ज़रूरी भी नहीं है कि आप एकदम एक्यूरेट आंसर दें, सेम टू सेम। तो स्टेप्स में क्या है ना कि अगर आपका, आपको अगर प्रैक्टिकल माइंड में सेट हो गया है तो आप बना के भी लिख सकते हैं, बशर्ते आप टॉप जो आप ऑप्शन दे रहे हैं, टैब दे रहे हैं, मेन्यू दे रहे हैं, जो भी दे रहे हैं वो एकदम एक्यूरेट होना चाहिए, सही होना चाहिए, तो भी आप मार्क्स अच्छा अचीव कर पाएंगे। और ये जो चैप्टर अभी आप लोग पढ़ रहे हैं Base, इससे सबसे ज़्यादा अंश की ये क्वेश्चन पूछा जाता है बोर्ड में, ठीक है। तो चलिए ज़्यादा लेट ना करते हुए हम लोग शुरू करते हैं आज का क्लास। और आज के क्लास में हम आपको बताएंगे फॉर्म्स को क्रिएट करना, फॉर्म्स के साथ वर्क करना, रिकॉर्ड को, फॉर्म्स के तहत फॉर्म्स का यूज करके रिकॉर्ड को इंसर्ट डिलीट करना, ईटीसी। और साथ ही साथ अगर समय रहा तो मैं आपको रिपोर्ट भी ज़रूर बताऊंगा। ओके, तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो यहाँ पर देखिए चार टैब है, tables, queries, forms and reports. हम लोग चूज़ करते हैं फॉर्म्स पे, ठीक। और उसके बाद आपके बुक के अकॉर्डिंग हमको जो क्रिएट करना है फॉर्म, वो करना है किसका, तो विजार्ड का यूज करके। तो चलिए हम लोग विजार्ड पे क्लिक करते हैं। विजार्ड पे क्लिक करने के बाद जो form wizard, creating form wizard dialog box है वो आपका अपीयर हो जाता है। तो जैसे ही वो अपीयर होगा तो वन बाय वन हम लोग जो भी सेटिंग्स है वो लेते जाएंगे, चुनते जाएंगे और फिर ऑटोमेटिकली हमारा फॉर्म क्रिएट हो जाएगा। सो गेट रेडी। तो सबसे पहला जो यहाँ पे ऑप्शन आप देख रहे हैं वो है फील्ड सिलेक्शन का, यानी हम लोग एक एक करके फील्ड चूज़ करते हैं। तो पिछले वीडियो में हमने बता ही दिया था, आपसे आपको बता दिया था कि फील्ड कैसे चूज़ किया जाता है। तो सबसे पहले कि किस टेबल के लिए आप फॉर्म क्रिएट करना चाहते हैं, तो हमारे पास हमने दो टेबल बनाया था, एक कैफ़े आईडी, दूसरा एम्प्लॉय आईडी, एम्प्लॉय टेबल। तो एम्प्लॉय हम लोग लेते हैं और इसमें देखिए एम्प्लॉय के सारे के सारे फील्ड को शो कर दिया गया। ये है अवेलेबल फील्ड और ये है सेलेक्टेड फील्ड, यानी फॉर्म में आप कौन सा फील्ड इनमें से लेना चाहते हैं। ये ज़रूरी नहीं है कि फॉर्म पे आप सारे फील्ड रखें, क्योंकि ये फील्ड बस सेलेक्टेड ही है जो कि हमने बता बनाया है, तो इसीलिए हम लोग एक एक करके नहीं लेंगे। ये एक एक करके फील्ड हम लोग नहीं लेंगे या फिर कोई सेलेक्टेड नहीं लेंगे, हम लोग एक ही बार सारा फील्ड ले लेते हैं, ठीक है। तो इसको लेने के बाद हम लोग नेक्स्ट स्टेप पे चलते हैं जो कि आएगा सेटअप अ सब फॉर्म, ठीक है। तो अगर आप इस फॉर्म के साथ एक सब फॉर्म यानी कि एक्स्ट्रा फॉर्म लेना चाहते हैं तो इसको टिक कर सकते हैं यहाँ पे। तो ये सब फॉर्म का क्या यूज है, तो यहाँ पे देखिए दिया हुआ है कि a sub form is a form, sub form एक ऐसा फॉर्म है that is inserted in another form, जो कि एक दूसरे फॉर्म के रूप में आपका वहाँ पे आ जाएगा, इंसर्ट हो जाएगा वहाँ पे फॉर्म के form के अलावे use sub forms to show data from tables और queries with a one to many relationship, यानी जब हम लोग one to many relationship create करते हैं तो वहाँ पे इस जगह का इसका यूज़ करना है। तो फिलहाल हम इसका यूज नहीं करेंगे, इसलिए हम लोग नेक्स्ट करके आगे बढ़ते हैं। आपके बुक के हिसाब से भी यही है, ठीक। उसके बाद जो ऑप्शन आता है वो आता है अरेंज कंट्रोल्स का, यानी ये देखिए, आप ध्यान दीजिएगा, ध्यान देने वाली बात क्या है यहाँ पे, ये बैकग्राउंड पीछे का, ये देखिए ये फॉर्म का बैकग्राउंड है, ये जो आपको हिस्सा दिख रहा है, ठीक। तो यहाँ पे देखिए arrangement of the main form कैसा दिखेगा, तो यहाँ से आप अरेंजमेंट बदल सकते हैं। फॉर एग्जांपल इसको देखिए, ये देखिए इस तरीके से कैसे दिखेगा आपका फॉर्म में जो कंटेंट है, इस, इस तरह से दिखेगा और फिर इस तरीके से दिखेगा। तो मेरे हिसाब से जो हमको ज़्यादा अच्छा लगा वो ये वाला लगा, फर्स्ट वाला कॉलमनर, ठीक है। तो ये हम लोग कॉलमनर वाला ले ले रहे हैं, कॉलम्स वाला ले ले रहे हैं, और ये तो, अ, सब फॉर्म का है तो इसको छोड़ देते हैं क्योंकि इसको हमको लेना ही नहीं है। फिर हम लोग नेक्स्ट चलेंगे। नेक्स्ट में ये देखिए अगला ऑप्शन आ गया set data entry. Data entry आप किस तरह का करते हैं, ये पहला ऑप्शन हम लोग नहीं लेंगे, क्यों? तो the form is to be used for entering new data only. अगर इसको लेते हैं तो बस फॉर्म में हम लोग नए डाटा को ही इंटर कर पाएंगे, पुराना डाटा एग्जिस्टिंग डाटा का यूज नहीं कर पाएंगे, ठीक। इसलिए हम लोग इसको लेते हैं the form is to display all data, सारा डाटा दिखाओ, पिछला भी दिखाओ और जो न्यू है वो भी दिखाओ, और बाकी इस तीनों को छोड़ देंगे, तीनों ऑप्शन। क्यों? क्योंकि do not allow modification of existing data, अगर जो पहले से डेटा मौजूद है हम उसमें मॉडिफिकेशन नहीं कर सकते, ऐसा ऑप्शन हम क्यों चूज करें। Do not allow deletion of existing data, अगर ज़रूरत पड़े तो पुराने वाले डेटा को डिलीट नहीं कर सकते। और तीसरा है do not allow addition of new data, यानी हम लोग नया डेटा इसमें ऐड करने के लिए अलाउ नहीं करेंगे, ठीक है। तो तीनों में से कोई ऑप्शन फिलहाल हम लेंगे नहीं क्योंकि इसका ये हम लोग को प्रॉब्लम ही क्रिएट करेगा। हाँ, किसी किसी केस में अब जैसे सीट लिमिटेड है, अब कहीं पे 25 सीट ही है, तो हम लोग ये लास्ट वाला ऑप्शन टिक कर देते हैं कि do not allow addition of new data, यानी नया data entry stop. Reason, reason ये कि 25 से ज़्यादा सीट ही नहीं है आपके पास, तो फिर न्यू एंट्री अलाउ करेंगे तो एक्स्ट्रा हो जाएगा, ठीक। तो चलते हैं नेक्स्ट पे। यहाँ पे स्टूडेंट्स देखेंगे अप्लाई स्टाइल्स में ये जो स्टाइल्स है ना, तो ये फॉन्ट जो आपको दिख रहा है इसका स्टाइल नहीं है। ये जो स्टाइल आप देख रहे हैं ये स्टाइल है इसका कलर, जो फॉर्म का कलर है। जैसे ये देखिए बिग लिया हुआ है, तो बिग ये जो बिग लिया हुआ है तो यहाँ पे ऐसा कलर है, ब्राइट ब्लू लेते हैं तो ऐसा हो जाएगा, light grey, dark orange, ice blue, grey, water, red, violet. तो, तो बेहतर हमको ये लग रहा है फॉर्म के लिए स्टैंडर्ड कलर है ये, ठीक। उसके बाद ये देखिए बॉक्स जो देख रहे हैं यहाँ पे, ऐसा लग रहा है कि क्या कि सच में कोई डब्बा रखा हुआ है, थ्री डी लुक। क्यों? क्योंकि हमने थ्री डी, थ्री डी लुक ले रखा है। अगर हम लोग नो बॉर्डर करेंगे तो सीधा सब गायब, कुछ नहीं।
ठीक है, बस आप वहाँ डेटा एंट्री कीजिए। फ्लैट लेंगे तो बस ऐसा एक रेक्टेंगल जैसे बना लेते हैं, उसके हिसाब से दिखेगा। तो सबसे अच्छा थ्री डी लीजिए कि हाँ ये लगे कि बॉक्स है, ओके। और फिर ये हम लोग नेक्स्ट कर जाते हैं। नेक्स्ट करने के बाद जो अब सबसे लास्ट स्टेज है इसका फॉर्म Creating का यूजिंग विजार्ड, वो है सेट नेम, यानी फॉर्म का नेम सेट करने का, जो कि हम लोग यहाँ पे एम्प्लॉय रहने देते हैं। अगर आप चाहें तो यहाँ से चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे दो ऑप्शन है, मॉडिफाई द फॉर्म, अगर अभी इसमें कोई परिवर्तन करना चाहते हैं तो मॉडिफाई वाले के साथ फिनिश करेंगे, और इसके साथ अब हम सीधा वर्क स्टार्ट करना चाह रहे हैं तो वर्क विद द फॉर्म में टिक लगा हुआ छोड़ेंगे और फिर फिनिश करेंगे। ये देखिए फॉर्म आ गया, ठीक। अब जो भी आपका फॉर्म में डेटा था, यहाँ पे देखिए रिकॉर्ड शो कर रहा है, रिकॉर्ड वन ऑफ फाइव, ठीक, यानी ये पहले जो हमारा एम्प्लॉय था उसका रिकॉर्ड है। नेक्स्ट एम्प्लॉय का रिकॉर्ड देखने के लिए हम लोग देख रहे हैं यहाँ पे इसको करेंगे, ये देखिए अगला दिखा दिया टू ऑफ फाइव, देखिए क्या बदलते रहेगा, three of five, four of five and five of five, ठीक है। इस तरीके से हम लोग सारे रिकॉर्ड को देख सकते हैं। पहले रिकॉर्ड पर एक बार में जाना चाहते हैं तो ये देखिए फर्स्ट रिकॉर्ड, और आप लास्ट रिकॉर्ड पे जाना चाहते हैं तो लास्ट रिकॉर्ड। तो ये मैंने आपको बता दिया। अब जो है, अब मैं आपको बताऊंगा क्या, तो ऑप्शंस टू इंटर और रिमूव डेटा फ्रॉम फॉर्म्स, यानी हम चाहते हैं कि अब नया डेटा इंसर्ट करें या फिर जो पहले एग्जिस्टिंग डाटा है उसको रिमूव करना भी हम आपको बताएंगे। तो चलिए सबसे पहले हम लोग न्यू डेटा, न्यू फॉर्म को इंसर्ट करना सिखाते हैं। याद रहे इसमें क्राइटेरिया है कि आप बीच में कहीं भी, इस पूरे फॉर्म के बीच में कहीं भी नया फॉर्म इंसर्ट नहीं कर सकते, ठीक है। जब भी कोई न्यू एंट्री होगा तो लास्ट में ही होगा। अब चूंकि यहाँ पर देखिए वो कैसे होगा, तो ये भी काफ़ी आसान है। अब जैसे आपको लास्ट तक चलते रहना है, ठीक है, आपको लास्ट तक चलते रहना है या फिर सीधा यहाँ पे आ जाइए। अब देखिए यहाँ पे ख़त्म हो गया ये, अब कुछ है ही नहीं, सबसे लास्ट पर है आप, ठीक है, फाइव ऑफ फाइव पर है। तो, तो हम लोग को क्या करना है, ये वाला जो नेक्स्ट बटन है, नेक्स्ट रिकॉर्ड बटन, इस पर हमको को क्लिक करना है। जय जब जब हम इसको क्लिक करेंगे तो देखिए एक ब्लैंक विंडो हमारे सामने अपीयर हो गया है, ठीक है। तो हमको जो भी नया एंट्री करना होगा यहाँ से डायरेक्ट हम लोग कर देंगे तो वो टेबल में न्यू एंट्री ऐड हो जाता है अपने आप, ठीक है। अब जैसे फॉर एग्जांपल हम इसको कर लेते हैं, ठीक है, एक नया एंट्री जो है, अगर मान लो कि हम लोग कुछ करते हैं इसका new entry, for example employee ID हम लोग इसका ले लेते हैं three three one, okay, employee name Anurag ले लिए, पोजीशन अंगर मीन्स इंजीनियर, और कैफे आईडी छोड़ देते हैं, ठीक है, बस हो गया, यानी सिक्स्थ रिकॉर्ड हो गया। तो इस तरीके से न्यू रिकॉर्ड इंसर्ट कर सकते हैं। अब कहेंगे कि मान लीजिए कि टोटल बीस, बीस स्टूडेंट है, मान लीजिए अगर बीस एम्प्लॉय है और सबका सीरियल किया हुआ है एम्प्लॉय आईडी, ठीक, और बीच में अगर कोई हम न्यू एम्प्लॉय आईडी अगर इंसर्ट करते हैं तो सॉरी बीच से अगर एक गायब हो जाता है कोई एम्प्लॉय आईडी, तो फिर हम तो लास्ट में कर रहे हैं, तो फिर कैसे होगा, फिर प्रॉब्लम हो जाएगा। जी नहीं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, ये अपने आप सॉर्टिंग कर लेता है, यानी एम्प्लॉय आईडी के हिसाब से वो सॉर्टिंग करके आपको दिखा देगा, इसके लिए घबराने की ज़रूरत नहीं है। ठीक, अब मैं आपको बताता हूँ partial records, partial deletion of records, यानी अगर आप इसमें से कुछ डेटा हटाना चाहते हैं तो हटा सकते हैं। ठीक है, लेकिन फिलहाल हमने इसको इंटर किया है तो इसको सेव करना बनता है, हम लोग इसको सेव कर लेते हैं। ये डेटा अब सेव हो चुका है। ठीक है, सेव रिकॉर्ड, ये देखिए रिकॉर्ड सेव हो गया। तो ये रिकॉर्ड हमने वहाँ पे सेव कर दिया। अब क्या, तो इसको हम पार्शियल डिलीट करना चाहते हैं, इसका कुछ ही हिस्सा डिलीट करना चाहते हैं, तो इसको हम सब डिलीट नहीं कर पाएंगे। और इसको डिलीट करना काफ़ी सिंपल है, आप स्किप कीजिए रिकॉर्ड बाय रिकॉर्ड, ठीक है, और जिस रिकॉर्ड का डेटा आपको डिलीट करना है उस रिकॉर्ड पर चले आइए और जो जो आपको फील्ड हटाना है वो हटा दीजिए बैक स्पेस से। ये पार्शियल रिकॉर्डिंग हो, रिकॉर्ड होता है। ठीक, एक चीज़ दिखाते हैं, इसको भी हमने हटा दिया, अब इसको सेव कर दिया। ये देखिए क्या बोल रहा है, input required in field employee ID, please enter a value. क्यों? क्योंकि हम लोग एम्प्लॉय आईडी को प्राइमरी की बनाए हुए थे और प्राइमरी की को कभी खाली नहीं छोड़ा जा सकता, इसीलिए इसको हम लोग जस का तस छोड़ेंगे, या फिर कुछ एंट्री जो क्या था, I think one three three one इस टाइप से था, यस वन थ्री थ्री था। तो ये फिलहाल हम इसको करके फिर सेव कर देते हैं। देखिए बात खत्म, यानी हमारा जो पार्शियल डिलीशन है, थोड़ा हिस्सा डिलीट करना है तो वही डिलीट करेंगे, यानी सब कुछ डिलीट हो जाएगा, बस एम्प्लॉय आईडी बचा हुआ रहेगा। और जब नया कर्मचारी आए तो उसको एम्प्लॉय आईडी वही रहने दीजिए और ये दूसरा नाम दे दीजिए, या फिर इस तरीके से ये खाली रहेगा। ठीक, तो चलिए अब हम बताते हैं searching record using forms. Forms के माध्यम से आप लोग किसी भी रिकॉर्ड को सर्च कैसे करेंगे। जैसे टेबल में सर्च कर लेते थे, इसमें कैसे करेंगे। तो देखिए सबसे नीचे में यहाँ पे सर्च का आइकन है, ठीक, जिसको हम लोग कहते हैं find record, याद रहे बॉटम लेफ्ट कॉर्नर। इसको हम लोग जब क्लिक करेंगे तो ये देखिए जैसा आपके बुक में था, हम टेक्स्ट फाइंड कर रहे हैं, ठीक है, और क्या फाइंड कर रहे हैं तो यहाँ पे आपको देखना पड़ेगा किसका फील्ड हम लोग फाइंड कर रहे हैं। तो फॉर एग्जांपल हम लोग नेम के हिसाब से फाइंड करना चाहते हैं किसी भी एम्प्लॉय का रिकॉर्ड नेम के हिसाब से, ओके। तो प्रीवियस जो हम लोगों ने एंट्री किया था, या फिर मान लो कि हम लोग ट्वेल्व थर्टी थ्री जो देवो ऋषि थे उनका हम लोग रिकॉर्ड सर्च करना चाहते हैं, ट्वेल्व थर्टी थ्री, एक मिनट सॉरी सॉरी, हम लोग नेम के हिसाब से करेंगे, ठीक है, नेम के हिसाब से करेंगे करण कुमार का, ओके। तो हम लोग लिखते हैं यहाँ पे करण कुमार। अब ये चीज़ जो खोज रहे हैं, कहाँ खोज रहे हैं, where to search, all fields, सारे फील्ड्स में कर दीजिए अगर आपको फील्ड याद नहीं है तो। और अगर आप नाम के हिसाब से खोज रहे हैं तो सिम, सिंगल फील्ड कर, फील्ड करके यहाँ पे, यहाँ पे क्या कर लीजिए, एम्प्लॉय नेम कर लीजिए। ठीक, अब ऐसा करने के बाद हम लोग इसको सर्च पे क्लिक करेंगे तो देखिए दे दिया एक बार में। जैसे हमने इस पर सर्च पे क्लिक किया तो ये देखिए करण कुमार का पूरा रिकॉर्ड हम लोग को आ गया। तो इस तरीके से आप लोग क्या कर सकते हैं, सर्च भी कर सकते हैं। ठीक, अब बात रहा क्या, तो मॉडिफाई करने का, किसको, फॉर्म को। फॉर्म को मॉडिफाई करना सिखाते हैं आपको, किसमें अगर कोई ज़रूरी पड़े तो कोई इसमें मॉडिफिकेशन या चेंजिंग कैसे करेंगे। तो सबसे पहले इसको क्लोज कीजिए। तो देखिए यहाँ पे जो फॉर्म्स हमने बनाया था एम्प्लॉय का, ये अब अवेलेबल है। और इसको मॉडिफाई करने के लिए, यानी एडिट, मॉडिफाई मीन्स क्या, एडिट करने के लिए हम लोग को क्या करना पड़ेगा कि इस फॉर्म्स वाले टैब में से फॉर्म्स जो यहाँ पे ऑप्शन है, फॉर्म विंडो है, तो इसमें से हम लोग क्या करेंगे कि उस फॉर्म को सेलेक्ट करते हैं, फिर राइट क्लिक करते हैं और फिर ऑप्शन चूज करते हैं एडिट का। ठीक, एडिट के पे हम लोगों ने क्लिक किया तो ये देखिए इस तरीके का विंडो आपके सामने में आ जाता है। तो डिज़ाइन टूल बार से हम लोग चाहें तो ये सेलेक्ट, ये देखिए जैसे ये सेलेक्ट का ऑप्शन है, इसको हम लोग क्लिक करते हैं। क्यों, इसको इधर उधर करने के लिए उठा के देखिए, अगर इसको हमको इधर खिसकाना है या इधर करना है तो एडजस्ट करने के लिए, यानी एडिट मॉडिफिकेशन, किसी भी तरह का मॉडिफिकेशन करने के लिए हम लोग इस एडिट ऑप्शन का यूज करते हैं। ठीक है, अगर आप चाहते हैं इसको थोड़ा अलग अलग रखें तो आप रख सकते हैं। जैसे इसको उठा के मैंने यहाँ रख दिया, इसको उठा के मैंने थोड़ा यहाँ रख दिया, इस तरीके से। ठीक है, और इसमें अगर कुछ एक्स्ट्रा चेंजिंग चाहते हैं तो इसके कंट्रोल्स को हम लोग खोल सकते हैं। जैसे राइट क्लिक करेंगे इस पर और देखिए यहाँ पे आ गया क्या, तो कंट्रोल प्रॉपर्टीज़। तो यहाँ से हम लोग कंट्रोल प्रॉपर्टीज़ को ओपन करके जैसे नेम में हमको क्या डालना है और ये दिखाना है या नहीं दिखाना है, यानी इसको इनेबल करना है या डिसेबल करना है, विजिबल यानी दिखाना है कि नहीं दिखाना है, क्या इसको प्रिंट किया जा सकता है या नहीं किया जा सकता है, यानी और भी कई तरह का यहाँ पे सेटिंग हम लोग फॉर्म को मॉडिफाई इस तरीके से कर सकते हैं। ठीक है, तो स्टूडेंट्स हमने आपको बता दिया कि कैसे फॉर्म को मॉडिफिकेशन किया जाता है। ठीक, अब, अब क्या है, तो changing label and background in form, यानी जो लेबल है या बैकग्राउंड है हम लोग उसको कैसे एडिट करते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले लेबल चेंज करने के लिए हम लोग क्या करेंगे कि ये देखिए लेबल, ठीक है, जैसे यहाँ पे देखिए एम्प्लॉय है, एम्प्लॉय आईडी कैसा लिखा हुआ है, इसको कहते हैं लेबल, यानी जो आपको इनपुट के रूप में पूछता है वही हुआ लेबल। और ये देखिए लेबल को सेलेक्ट करने के लिए, यानी लेबल चेंज करने के लिए है, ठीक है। तो हम लोग क्या करते हैं कि ये लेबल को क्लिक करते हैं। लेबल क्लिक करने के बाद आप ये एम्प्लॉई आईडी है, क्योंकि जब हम लोग इसको मूव करते हैं तो देखिए ये मूव हो रहा है तो एक ही साथ हो रहा है, ये मूव हो रहा है तो एक ही साथ हो रहा है, है ना, जो कि हमको नहीं चाहिए। हमको चाहिए क्या कि एम्प्लॉई आईडी यहीं रहे और ये सिर्फ बॉक्स मूव करे। तो इसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा, लेबल और उसको अलग करना है तो लेबल को सेलेक्ट करेंगे, फिर जिसको हमको अलग अलग करना है उस पर राइट क्लिक करेंगे और फिर यहाँ से खोजेंगे अनग्रुप का ऑप्शन, यस मिल गया, ये अनग्रुप कर देंगे। अब अनग्रुप करने के बाद ये देखिए एम्प्लॉई आईडी अलग और ये बॉक्स अलग। अब देखिए आप इसको मूव कीजिए, सिर्फ बॉक्स ही मूव कर रहा है। देखिए ये सब छोटा छोटा चीज़ लेकिन इम्पोर्टेंट चीज़ है जो कि आपको अगर नहीं मालूम है तो फिर दिक्कत है, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोग क्या कर सकते हैं कि लेबलिंग को चेंज कर सकते हैं, मॉडिफाई कर सकते हैं, ओके। तो चलिए आप फाइनली हम आपको बता रहे हैं क्या, तो बैकग्राउंड कलर फॉर्म का चेंज करने का। तो इसमें दो तरीका होता है। पहला तरीका होता है राइट क्लिक करके कहीं भी एम्प्टी एरिया यहाँ पे राइट क्लिक करें और फिर यहाँ से हम लोग पेज ऑप्शन को सेलेक्ट करें, पेज स्टाइल, ठीक है। यहाँ से हम लोग यहाँ से भी इसको कर सकते हैं, पेज स्टाइल पे जाके, ये देखिए यहाँ से भी हम लोग इसको पेज पे जाके और यहाँ से भी इसका तरह तरह का जो सेटिंग्स है हम लोग वो कर सकते हैं, बहुत सारा सेटिंग है। और दूसरा तरीका होता है फॉर्मेट मेन्यू में जाके और फिर पेज ऑप्शन का चूज़ करके, फॉर्मेट मेन्यू में जाओ और फिर पेज ऑप्शन को चूज़ करना है। ये देखिए पेज स्टाइल है, यहाँ से भी वो सेम चीज़ अपीयर होता है, ठीक है। अब यहाँ से जाना है किसमें, एरिया में, एरिया में जाएंगे, ठीक। और एरिया में जाने के बाद ये देखिए कलर जो है यहाँ से आप चूज़ कर सकते हैं। आप अभी फ़िलहाल नन है, यहाँ से कलर ले लेंगे। कलर में कौन सा आप कलर चाहते हैं तो यहाँ से इसको ले सकते हैं। जैसे ये कलर लिया और यहाँ पर हम लोग पिक कर लेंगे, ठीक। अब पिक करने के बाद अब ये देखिए येलो का ग्रेडियंट आ रहा है, तो किस ढंग का कलर आपको चाहिए यहाँ से आप उसको सेलेक्ट कीजिए और सेलेक्ट करने के बाद ओके कर दीजिए और ओके करने के बाद अप्लाई कर दीजिए। ये देखिए फॉर्म का कलर आपका चेंज हो गया, ठीक है। तो फिलहाल इससे बाहर आ जाते हैं। सारा का सारा आपके बुक के हिसाब से बताया जा रहा है, इसीलिए कन्फ्यूज़न की कोई चांस ही नहीं है, ओके। तो आप लोग बस अलर्ट रहिए, अगर पॉसिबल हो तो सामने में बुक भी रख सकते हैं आप लोग। तो चलिए रिपोर्ट के बारे में है मैं आपको दूसरे दिन बताऊंगा, ओके। बहुत टाइम हो चुका है, तो रिपोर्ट के बारे में दूसरे दिन। Thanks everyone.